नमस्कार, मैं अंशिता श्रीवास्तव हाजिर हूं स्पेशल रिपोर्ट के साथ। दोस्तों, इन दिनों एक मुद्दा सुर्खियों में बना हुआ है जिससे देश की सियासत गरमाई हुई है, क्योंकि मुद्दा है पीएम की सुरक्षा में हुई चूक का। हालांकि ऐसा दर्शाया गया है क्योंकि असली कहानी क्या है ये तो आप लोग जान ही चुके हैं, लेकिन अब क्योंकि बात पीएम की सुरक्षा की है तो बड़ा ड्रामा होना तो बनता है। जैसा कि पंजाब के सीएम चन्नी ने कहा कि छोटी सी बात का बतंगड़ बना दिया गया है, तो जाहिर है हर तरह से मामले की जांच की जाएगी। BJP को एक बड़ा मुद्दा हाथ में लग गया है या उसने खुद ये मुद्दा बनाया है, सच्चाई जो भी हो पर चुनाव से पहले इसे भुनाया तो खूब जाएगा, जिससे चुनाव में सहानुभूति मिल सके। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज तो एक कदम और निकल गए और उन्होंने तो पीएम की दीर्घायु के लिए महामृत्युंजय का पाठ ही करवा दिया, यानी हर तरफ से सहानुभूति लूटी जा रही है। खैर, BJP में ये सब होना कोई बड़ी बात नहीं है। अभी तक इस मामले पर राजनीति तो जोरों से चल ही रही थी, लेकिन इतने से भी काम नहीं चला तो मामला सुप्रीम कोर्ट भी पहुंचाया गया, जिसमें पहली सुनवाई भी हो चुकी है और सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है कि सभी रिकॉर्ड पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल के पास सुरक्षित रखे जाएंगे। अब मामले की अगली सुनवाई सोमवार को होगी। इतना ही नहीं, गृह मंत्रालय ने तीन सदस्यीय पैनल भी गठित किया है जो फिरोजपुर पहुंच चुका है। इससे पहले पंजाब पुलिस ने भी मामले में एफआईआर दर्ज कर ली है। यानी अब देश के सारे मुद्दों से ध्यान हटाकर इस पर केंद्रित कर दिया गया है और यही तो करना चाहती थी BJP. देश में पांच राज्यों के चुनाव हैं, कोरोना के आंकड़ों ने रफ्तार पकड़ रखी है, ऐसे में केंद्र ने सारी जिम्मेदारियां सिर्फ राज्य सरकारों पर छोड़ दी हैं। क्या केंद्र की खुद कोई जिम्मेदारी नहीं बनती? सरकार तो हर बार की तरह असल मुद्दों से हटकर नए मुद्दे बनाकर बस राजनीति करने में लगी हुई है। अब ये सब देखकर तो बस यही कहा जा सकता है कि BJP है तो मुमकिन है। पांच जनवरी को जैसे ही खबर आई कि पीएम की फिरोजपुर में होने वाली रैली रद्द हुई है, BJP नेताओं को जैसे मौका मिल गया। सभी की तरफ से सिलसिलेवार बयान आना शुरू हो गए। गृह मंत्री अमित शाह ने ट्वीट किया, पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा का बयान आया, कैबिनेट मंत्री स्मृति ईरानी तो पंजाब सरकार पर बरस ही पड़ी। उन्होंने तो इस घटना को खूनी साजिश ही कह दिया, जो एक बहुत गंभीर बयान है। हालांकि उन्होंने ऐसा क्यों कहा इस बारे में नहीं बताया। अब स्मृति ईरानी के बयान के बाद एक सवाल उठना तो लाजमी है कि अगर पीएम का काफिला 15 मिनट तक रुकना एक खूनी साजिश हो सकती है, तो 2013 में पटना के ग्राउंड में जो हुआ था वो क्या था? आपको बता दें कि 8 साल पहले जब नरेंद्र मोदी पटना में रैली करने आए थे, तब पटना में सिलसिलेवार बम धमाके हुए थे। उस समय मोदी गुजरात के मुख्यमंत्री हुआ करते थे और भाजपा की ओर से प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार घोषित किए जाने के बाद पटना के गांधी मैदान में हुंकार रैली को संबोधित करने आए थे।
इन धमाकों में छह लोगों की जान गई थी, जबकि 80 लोग घायल हुए थे। उस समय Nitish Kumar बिहार के सीएम थे और आज भी वही सीएम हैं, साथ ही BJP के सहयोगी भी हैं। पर इस मुद्दे को ना तब भुनाया गया था और ना अब इस मुद्दे का कभी जिक्र किया जाता है, क्योंकि बिहार में गठबंधन की सरकार है। वहीं दूसरी तरफ 2013 में जो बम धमाके हुए थे उस वक्त पीएम नहीं घबराए थे और अब मात्र 15 मिनट काफिला रुक गया तो इसे खूनी साजिश करार दे दिया गया और सभी BJP नेता लग गए इसे चुनावी मुद्दा बनाकर भुनाने में, जानलेवा हमले का रूप देकर सहानुभूति जुटाने में। ऐसा इसलिए क्योंकि पंजाब में कांग्रेस की सरकार है और आगामी विधानसभा चुनावों में जिन पांच राज्यों में चुनाव होने हैं उनमें पंजाब भी एक राज्य है। यानी साफ है कि ये एक चुनावी स्टंट है, क्योंकि अभी तक किसी भी तरह का कोई तथ्य सामने नहीं आया है, ना ही कोई संदिग्ध व्यक्ति मिला, ना कोई गाड़ी ही मिली, ना ही किसी घटना को अंजाम देने की कोशिश की गई। तो इस तरह की बातें बनाकर सिर्फ जनता को बरगलाने की कोशिश की जा रही है, सिर्फ इसलिए कि पीएम को कुछ समय तक इंतजार करना पड़ा। और सवाल ये भी है कि पीएम वहां रुके ही क्यों? अगर वहां एसपीजी को कोई खतरा महसूस भी हुआ था तो इमीडिएट एक्शन लेना चाहिए था और तुरंत वापस आना चाहिए था। 15 से 20 मिनट तक वहां रुक कर किस चीज का इंतजार किया जा रहा था? पीएम का एक एक मिनट बहुत महत्वपूर्ण होता है। ऐसे में पीएम का समय सिर्फ बर्बाद किया गया और अब सिर्फ आशंकाओं के आधार पर BJP इस घटना को मुद्दा बना रही है और पंजाब सरकार को घेर रही है, जो कि खुद BJP की बनाई हुई एक कहानी है। क्योंकि सीएम चन्नी के मुताबिक पीएम की रैली फ्लॉप शो हो रही थी, वहां लोगों का हुजूम नहीं था, इसलिए इस रैली को रद्द करना था। लेकिन पीएम की रैली आराम से रद्द नहीं की जा सकती थी। ऐसे में थोड़ा मिर्च मसाला लगाना तो लाजमी था, जिसके चलते खूब सारा मिर्च मसाला डालकर ये पूरी पटकथा लिखी गई और उसे परोस दिया गया। अब पंजाब में पीएम की सुरक्षा में चूक हुई तो पंजाब सरकार जिम्मेदार है। BJP का हर कार्यकर्ता इस मुद्दे को भुनाने में लगा हुआ है। अब इसी बीच एक और खबर आई है, जो आई है उत्तराखंड से, जहां पर कांग्रेस नेता और पूर्व सीएम हरीश रावत की सुरक्षा में चूक हुई, लेकिन अब BJP चुप है। आखिर क्यों? तो इसका सीधा सा जवाब है कि उत्तराखंड में BJP की सरकार है। बता दें कि हरीश रावत मुख्य अतिथि के तौर पर एक कार्यक्रम में शिरकत करने पहुंचे थे। जनसभा के बाद अचानक उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब एक व्यक्ति छुरा लेकर मंच पर चढ़ गया। हालांकि उसे पकड़ लिया गया, लेकिन इस पूरे मामले पर BJP की तरफ से अभी तक कुछ नहीं कहा गया है। मतलब साफ है, जहां आपकी सरकार है वहां ब्लास्ट भी हो जाए तो छोटी सी बात है, लेकिन जहां दूसरी पार्टी की सरकार है वहां 15 मिनट तक गाड़ी का रुकना भी खूनी साजिश है। अब BJP पूरी तरह से अपने ही फैलाए जाल में फंस गई है और विपक्ष भी अब BJP की खूब फजीहत कर रहा है।
कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने तो पीएम से देश की सुरक्षा को लेकर ही सवाल पूछ लिया। उन्होंने ट्वीट कर कहा कि देश की सीमाओं पर भी सुरक्षा में चूक हो रही है, क्या पीएम इस बारे में बात करेंगे? जाहिर है उनका इशारा लद्दाख और जम्मू कश्मीर की तरफ था, क्योंकि चीन और भारत के बीच छिड़ा सीमा विवाद अभी तक सुलझा नहीं है, लेकिन सरकार ने अभी तक अपनी चुप्पी नहीं तोड़ी है। लेकिन पीएम अपनी गाड़ी रुकने वाले मामले को लेकर राष्ट्रपति तक के पास पहुंच गए, यानी देश के प्रधानमंत्री को जनता की जान की कोई परवाह नहीं है। खैर, मुद्दा तो अभी सिर्फ पीएम की सुरक्षा में हुई चूक का है, जिसे जोरों शोरों से भुनाया जा रहा है और चुनावों से पहले सहानुभूति लेने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। यानी साफ है, अभी तक पार्टी सिर्फ हिंदुत्व का कार्ड खेल रही थी, अब सहानुभूति कार्ड भी खेल दिया है। हालांकि इसका असर होगा या नहीं ये तो चुनावों के नतीजे ही बताएंगे, लेकिन जो भी चीजें सामने आ रही हैं उससे ये तो साफ है कि ऐसा कोई तथ्य नहीं है जिसे देखकर कहा जा सके कि ये खूनी साजिश थी। BJP की तरफ से सिर्फ हवा हवाई बातें बनाई जा रही हैं, जिससे चुनाव से पहले आम जनता को बाकी अहम मुद्दों से भटकाया जा सके, क्योंकि कोरोना की लहर दोबारा देश में बढ़ रही है। ऐसे में स्वास्थ्य की बदहाल व्यवस्था एक बार फिर उजागर होगी, जो जनता के जख्मों को फिर हरा कर सकती है, जिससे चुनावों में BJP को भारी नुकसान हो सकता है। इसके अलावा BJP की रैली पूरी तरह से फ्लॉप नजर आ रही थी। सीएम चन्नी के मुताबिक पीएम का रैली जो थी उसमें सत्तर हजार कुर्सियां लगाई गई थी, लेकिन मुश्किल से सात सौ लोग ही पहुंचे थे। ऐसे में इस रैली को रद्द तो करना ही था, वरना सरकार की पोल खुल जाती, क्योंकि बाकी चार राज्यों में जहां भी अभी तक रैली हुई है वहां BJP की सरकार है, वहां तो भीड़ जुटाना आसान हो जाता है, जोड़ तोड़ से लोग आ ही जाते हैं, जुट ही जाते हैं। ऐसे में असलियत सामने नहीं आ पाती है। लेकिन पंजाब में कांग्रेस है, वहां भीड़ जुटाने का कोई फॉर्मूला काम नहीं किया, इसीलिए रैली रद्द कर दी गई और एक कहानी बना दी गई जिस पर अब बवाल मच गया है। खैर, अब जांच तो जारी है, कमेटी भी बना दी गई है, मामला कोर्ट भी पहुंच गया है। अब कहानी का अंत क्या होता है, नतीजा क्या निकल कर आता है, ये देखना दिलचस्प होगा। साथ ही इससे BJP को फायदा मिलता है या नहीं, ये भी देखने वाली बात होगी। तो इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, फिर हाजिर होंगे एक और स्पेशल रिपोर्ट के साथ। नमस्कार।